Hello friend, I am Biplob from blog learnings dot com. Friend, मैंने इस वीडियो को क्रिएट किया इसलिए कि मेरे quora अकाउंट में एक क्वेश्चन आया था कि कोई भी फ्री वर्डप्रेस website की पोस्ट या कोई भी blog पोस्ट को गूगल सर्च ranking किया जा सकता है या नहीं। तो फ्रेंड, मैं उस क्वेश्चन के आंसर में कहूँगा जी हाँ फ्रेंड, कोई भी फ्री वर्डप्रेस website की पोस्ट या कोई भी फ्री blog पोस्ट को गूगल में रैंक किया जा सकता है। उसके लिए आपको कुछ डिसिप्लिन, गूगल की कुछ डिसिप्लिन मेंटेन करने होंगे। वो डिसिप्लिन को हम लोग SEO भी कहते हैं। फ्रेंड, हम लोग सभी जानते हैं कि SEO दो तरह की होती है, ऑन पेज SEO और ऑफ पेज SEO। तो फ्रेंड, इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल बताऊंगा ऑन पेज SEO और ऑफ पेज SEO के बारे में। लेकिन आप लोग तो जानते ही होंगे कि ऑन पेज SEO और ऑफ पेज SEO कुछ एफर्ट का काम होता है, इसलिए वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है। तो फ्रेंड, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो आप पूरा ध्यान दे के देखिए ताकि आपको कोई भी स्टेप मिस ना हो जाए। फ्रेंड, मैं डेस्कटॉप के स्क्रीन पे जाऊंगा, उसके पहले आपको एक रिक्वेस्ट करता हूँ, मेरे इस छोटी सी चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे थोड़ा मोटिवेट कीजिए ताकि मैं बार बार ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए ला सकूँ। तो फ्रेंड, चलिए डेस्कटॉप के स्क्रीन में चलते हैं और देखते हैं कि ऑन पेज SEO और ऑफ पेज SEO की हेल्प के द्वारा आप लोग कैसे आ, कोई भी फ्री वर्डप्रेस website या फ्री blog पोस्ट को कैसे रैंक करते हैं।
तो फ्रेंड, जैसे कि मैंने बताया कि मैं अब लैपटॉप की स्क्रीन में एंटर हुआ हूँ। आप यहाँ पर देखिए, मैं अपनी blog की टाइटल, मतलब कि आपको समझाने के लिए एक टाइटल और एक डिस्क्रिप्शन सेटअप करके रखा था और ऑन पेज SEO और ऑफ पेज SEO में क्या क्या करना पड़ेंगे वो भी मैं यहाँ पर लिख के रखा हुआ आपको समझाने के लिए, ठीक है। तो आप देख देख के समझ गए होंगे। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए ताकि मैं वीडियो के एंड में एक आपको प्लगइन के बारे में बताऊंगा, जो प्लगइन की मदद से आप ये जो ऑन पेज SEO का जो सेटअप है ना वो पूरा आप कर पाएंगे। आपको याद करके देंगे वो प्लगइन कि आपको ऑन पेज SEO में क्या करना करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं 24 थिंग्स आपको बताऊंगा, वो आपको हर टाइम याद रखना पड़ेंगे और वो प्लगइन के माध्यम से भी आप वो याद कर पाएंगे, ठीक है। तो मैं पहले ऑन पेज SEO से शुरू करता हूँ। और यहाँ पर देखिए, मैं पहले एक बात बताऊँ कि यहाँ पर ये जो Free Website Rank आप दिख रहा है, मैं जो यहाँ पर मार्क किया हुआ हूँ, इस Free Website Rank ये है मेरा कीवर्ड, ठीक है। और ये कीवर्ड देखिए यहाँ पर भी ऐड किया हुआ है, ये देखिए Free Website Rank, ठीक है। ये मेरा इस blog का कीवर्ड है, मतलब इस blog इस blog के थ्रू मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। तो basic SEO, on page SEO में आपको चार चीज़ें याद याद रखना पड़ता है। एक है बेसिक SEO, दूसरा है एडिशनल, तीसरा है कंटेंट एबिलिटी, सॉरी कंटेंट रीडेबिलिटी, और चौथा है टाइटल रीडेबिलिटी, ठीक है। तो बेसिक एसईओ क्या है, बेसिक एसईओ में क्या क्या आता है? बेसिक एसईओ में आता है फाइंड कीवर्ड। फ्रेंड ये जो मैं कीवर्ड को सिलेक्ट किया हूँ, ये ऐसे कीवर्ड सिलेक्ट नहीं किया हूँ, मैं इसको फाइंड करके उसके बाद यहाँ पर लिखा हूँ, क्योंकि आ, कोई भी कीवर्ड ऐसे हो सकता है कि एक वर्ड या दो वर्ड से कीवर्ड हो सकता है, लेकिन आ, आप जब इस टाइम में जब blog लिखेंगे तो आपको आ, तीन या चार वर्ड के कॉम्बिनेशन में एक कीवर्ड होता है। जैसे कि free backlink sorry free website rank, ये तीन वर्ड का फोकस कीवर्ड हो सकता है। तो कीवर्ड को आपको पहले ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। और दूसरा हो, हो गया कि website स्पीड ऑप्टिमाइजेशन। आपका जो website है, आपका website का स्पीड ऑप्टिमाइजेशन मस्ट है, क्योंकि अगर कोई बंदा अगर आपको साइट में आए, आपका साइट में आए, तो वो अगर आपका साइट अगर स्पीड अच्छा ना रहे तो वो बैक हो सकता है, ठीक है। इसके लिए आपका website का स्पीड एकदम सही रहना पड़ता है, ठीक है। और ब्रोकन लिंक बिल्डिंग, आपको ब्रोकन लिंक मतलब कि आप जब कोई blog लिखेंगे, मतलब कि आपका साइट समझिए कि सपोज धरिए आपका साइट एक साल से चल रहा है, ठीक है, वहाँ पर कितना कमेंट आए होंगे, कितने पोस्ट आए होंगे, ठीक है। वहाँ पर जो कमेंट ज़्यादातर होता है कि ब्रोकन लिंक कमेंटिंग के थ्रू आ जाता है। कहीं कोई बंदा आपको कमेंट किया है तो वो कमेंट वो तो कर दिए, लेकिन जिसने कमेंट किया वो अगर कोई पोस्ट या जो पोस्ट का लिंक दिया है कमेंट के अंदर, वो पोस्ट अगर डिलीट करे तो वो यहाँ पर आपको ब्रोकन लिंक बन जाएगा, तो उस लिंक को आपको फिक्सिंग करना पड़ता है, ठीक है। मैं आ, कोई दूसरा वीडियो में ये फिक्सिंग करना सिखाऊंगा, ठीक है। और website स्पीड ऑप्टिमाइजेशन में भी मैं सिखाऊंगा दूसरी वीडियो में। और यहाँ पर जितना भी टॉपिक आता है मैं अलग-अलग वीडियो बना के दूंगा आपको। और यहाँ पर चौथा आ गया कि focus keyword on SEO title. यहाँ पर देखिए टाइटल में फोकस कीवर्ड होना चाहिए। यहाँ पर मैंने पहले बताया था कि ये कीवर्ड मैंने ढूंढ के रखा है, कीवर्ड यहाँ पर सेट किया है, कीवर्ड क्यों क्यों सेट किया है ये भी आ, बताना है। तो यहाँ पर देखिए फोकस कीवर्ड टाइटल में होना चाहिए, ठीक है, टाइटल में होना चाहिए। यहाँ पर देखिए टाइटल में मैं फोकस कीवर्ड दे दिया, इस कीवर्ड को मैं फोकस कीवर्ड रखना है मुझे, ठीक है। तो चौपन पाँच नंबर में आ गया फोकस कीवर्ड इन यूआरएल। तो फ्रेंड यूआरएल में ये फोकस कीवर्ड जाना चाहिए, फोकस कीवर्ड यूआरएल में सेट करना पड़ता है, ठीक है। मैं दूसरे दिन कोई वीडियो सॉरी मैं अभी दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मेरा जो टाइटल है, टाइटल यहाँ पर सेट हो गया। और परमालिंक्स जो आप देख रहा है एडिट स्निपेट, यहाँ पर आ, ये देखिए फोकस कीवर्ड, यूआरएल में। पार्मालिंक सेटअप मतलब यूआरएल सेटअप, ठीक है। अ, तो यूआरएल सेटअप करने के लिए मतलब यहाँ पर पार्मालिंक में अगर आएंगे तो यूआरएल ऑटोमेटिक सेटअप हो जाएगा। तो, अ, मैं अपना फोकस कीवर्ड ही, अ, पार्मालिंक पे रख देता हूँ, मतलब कि ऐसे ही, अ, पार्मालिंक सेटअप करेंगे तो यूआरएल सेटअप हो जाएंगे, ठीक है। वो फोकस कीवर्ड रखना पड़ता है अपनी, अ, यूआरएल में, ठीक है। अ, सिक्स नंबर पे आता है मेटा डिस्क्रिप्शन में फोकस कीवर्ड आना चाहिए। यहाँ पर देखिए इसको कहते हैं मेटा डिस्क्रिप्शन। यहाँ पर टाइटल हो गया, ये हो गया हेडिंग टू। मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पर देखिए हेडिंग टू सेटअप किया है मैंने, तो ये हो गया हेडिंग टू। हेडिंग टू में फोकस कीवर्ड देना पड़ता है। पहले मैंने एक बार बताया था कि यहाँ पर देखिए Free Website Rank, यहाँ पर देखिए free sorry free website rank, ठीक है। ये हो गया फोकस कीवर्ड, अ, मेटा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। और सा-, आठ नंबर पे आता है focus keyword in the content. यहाँ पर देखिए Free Website, अ, Rank, ये जो कीवर्ड मैंने सेटअप किया था, ठीक है, ये कीवर्ड कंटेंट के अंदर, मतलब कि ये जो कंटेंट मैंने पूरा लिखा है ना, इस कंटेंट में मतलब कि हर दो सौ वाट के अंदर या तीन सौ वाट के अंदर या चार सौ वाट के अंदर ये कीवर्ड एक बार आना चाहिए, ठीक है। तो इसको कहते हैं, अ, focus keyword in the content. आप चलते एडिशनल में। एडिशनल में क्या क्या है वो एक बार मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। एडिशनल में use focus keyword in heading like one, heading two, heading three, heading four E T C. मतलब कि यहाँ पर देखिए ये जो हेडिंग टू, अ, टू हो गया, यहाँ पर तो, अ, मैंने फोकस कीवर्ड दे दिया, और हेडिंग थ्री ये हो गया हेडिंग थ्री, हेडिंग थ्री में आपको ये फोकस कीवर्ड देना है एक बार। एक बार ये जो फोकस कीवर्ड मैंने सेटअप किया था, इस फोकस कीवर्ड को एक बार इसमें देना पड़ता है। Add an image with your focus keyword as A L T text, ठीक है। तो ये पर यहाँ पर मैंने, अ, फोकस कीवर्ड यहाँ पर सेट किया है, यहाँ पर भी सेट किया है, और, अ, इमेज के ए एल टी टेक्स्ट में भी फोकस कीवर्ड देना पड़ता है। इस, अ, फोकस कीवर्ड को ए एल टी टेक्स्ट यूज़ कैसे करें इमेज में, ये इसके लिए एक वीडियो मैं अलग तरीके से बना दूंगा, तो आप लोग प्लीज़ कमेंट कीजिए, ठीक है। तो किस किसकी, अ, ज़रूरत है ये जानना, तो उसके बारे में मैं एक वीडियो आपको अपलोड कर दूंगा, ठीक है। अब कीवर्ड डेस्टिनी, कीवर्ड डेस्टिनी में मैं एक बार पढ़ देता हूँ, उसके बाद आपको समझाएंगे। Keyword density, there is no idea keyword, sorry, there is no ideal keyword density percentage, but it should not be too high. The most important thing is to keep the copy natural, ठीक है। अब मैं जो जितना समझता हूँ कीवर्ड डेस्टिनी के बारे में, अ, वो मैं आपको एक बार बताता हूँ कि देखिए, अगर मैंने, अ, सिक्स हंड्रेड वाट का एक blog लिख दिया, ठीक है, तो मैं जो जिस टूल के बारे में आपको बताऊंगा, जो टूल मैं यूज़ करता हूँ, उस टूल के ज़रिए, उस टूल में मुझे शो करता है कि अगर आप सिक्स हंड्रेड वर्ड का कोई blog लिखते हैं तो उसके अंदर कम से कम, उस कंटेंट के अंदर कम से कम सात बार या आठ बार, माने सेवन या एट बार आपको वो कीवर्ड देना पड़ता है, ठीक है। उसको कहते हैं कीवर्ड डेस्टिनी। तो अगर सपोज धरिए आप हंड्रेड सॉरी थाउजेंड वर्ड का एक blog लिख दिया तो उसमें आपको कम से कम ट्वेल्व या थर्टीन बार आपको फोकस कीवर्ड, मतलब कि कोई जो कीवर्ड आप सिलेक्ट करते हो, जो कीवर्ड आप कंटेंट में देते हो, जो कीवर्ड टाइटल में देते हो, इतने इतना देर तक मैंने आपको जो समझाया कीवर्ड फाइंड करना, वो कीवर्ड आप कम से कम हज़ार अगर हो गया तो ट्वेल्व या थर्टीन बार आपको देना पड़ता है। अच्छा, और यू आर एल, अब चलते हैं, U R L should be maximum seventy five character. अब देखिए, अब जो यू आर एल मैंने अभी अभी दिखाया था कि यू आर एल कैसे सेटअप करते हैं परमालिंक में जाके, तो यू आर एल मैंने आपको अब देखे थे कि मैंने यू आर एल जो सेटअप किया था एकदम कम यू आर एल सेटअप किया, मतलब कि फोर्टी फोर कैरेक्टर का, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए seventy five, maximum seventy five character के अंदर ही आपको यू आर एल रखना पड़ेंगे। तो उसके ऊपर अगर हो जाएंगे, उसके ज़्यादा हो जाएंगे तो आपका वो कीवर्ड SEO में नहीं आए, मतलब कि वो लिंक यू आर एल SEO के अंदर नहीं आएंगे, SEO के बाहर चला जाएगा, ठीक है। आप outbound link, use outbound link that will must be do follow. अच्छा, एक आउटबाउंड लिंक यूज़ करना है, जैसे कि आप कोई भी blog लिखते हो या कोई भी आर्टिकल लिखते हो, तब जब आप कोई भी लिंक देते हो, किसी के बारे में लिखते हो या किसी की blog के बारे में या किस कुछ भी के बारे में लिखते हो, तो आपको एक आउटबाउंड लिंक देना पड़ता है। जैसे कि हो गया यूट्यूब का लिंक हो गया, या कोई भी डू फॉलो बैक लिंक, जैसे कि आपका फ्रेंड का कोई blog का कोई यू आर एल दे दिया। ऐसे ही कुछ आउटबाउंड लिंक होते हैं जो लिंक आपको डू फॉलो, मतलब आप उसको डू फॉलो दे रहे हो। जैसे आप इंस्टाग्राम का लिंक भी ऐड कर सकते हो या कोई भी लिंक ऐड ऐड कर सकते हो, आपको वो लिंक से लिंक को डू फॉलो लिंक देना पड़ेंगे, ठीक है। अच्छा, use inbound link. Inbound link का मतलब होता है, इनबाउंड लिंक का मतलब होता है कि आप जब आपके ही blog का कोई लिंक आपके नया कंटेंट में, मतलब आप जब सपोज मैं इस blog को लिख रहा हूँ अभी, तो इस blog में अगर मेरे ही साइट का, सपोज धरिए मेरे ही साइट का कुछ कोई भी blog का लिंक यहाँ पर ऐड करूँगा तो उसको कहते हैं outbound link, sorry inbound link, ठीक है।
अच्छा, नेक्स्ट आता है focus keyword should be content maximum time, मतलब कि focus keyword should be content maximum time. मैंने पहले ही बताया कि यहाँ पर जो फोकस कीवर्ड का डेस्टिनी वो तो मैंने पहले बताया, इसके बारे में और फिर दूसरा बार आप नहीं बताते। आप चलते टाइटल रीडेबिलिटी। टाइटल रीडेबिलिटी में क्या क्या फॉलो करना पड़ेगा आपको। टाइटल रीडेबिलिटी में आपको फॉलो करना पड़ेंगे focus keyword near the being and title first ten percent. अब मैं आपको एक बात समझाता हूँ, यहाँ पर देखिए ये मेरा फोकस कीवर्ड हो गया, ठीक है। आप सपोज धरिए ये पूरा टाइटल है, ठीक है, ये पूरा टाइटल में अगर यही तक आ जाए तो ये आता है फिफ्टी परसेंट, ठीक है। आप फिफ्टी परसेंट के अंदर हो गया, मतलब यहाँ तक हो गया, यहाँ तक हो गया फिफ्टी परसेंट। ये जो वर्ड जितना वर्ड है यहाँ पर, यहाँ तक तो आपको भी लगता है कि फिफ्टी परसेंट हो गया। अब यहाँ पर जो टाइटल का जो focus keyword, focus keyword set करना है वो फोकस कीवर्ड आपको इस फिफ्टी परसेंट के अंदर, अगर टेन परसेंट के अंदर यहाँ तक होंगे, यहाँ तक होंगे तो और भी अच्छा होगा, लेकिन यहाँ पर अगर दे दिया तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, मतलब फिफ्टी परसेंट के अंदर रहेंगे तो आपको वो ऑन पेज एसईओ परफेक्ट कहलाएगा, ठीक है। आप दूसरा बात चलते हैं, टाइटल शुड ए पॉजिटिव और नेगेटिव स्टेटमेंट। तो इसका मतलब आप समझते हैं टाइटल शुड ए पॉजिटिव और नेगेटिव स्टेट सेंटीमेंट, मतलब कि देखिए हाउ कैन, मैं मैं जो ये टाइटल सेटअप किया हो, how can a free website rank in Google search engine 2021। तो यहाँ पर सेंटीमेंट, सेंटीमेंट का मतलब है कोई भी यहाँ पर फोकस के यहाँ पर जो बोल रहा है कि title should be a positive और नेगेटिव सेंटीमेंट। यहाँ पर देखिए पॉजिटिव क्या होता है, कैन माने कैन मतलब है हम इसको कर सकते हैं। तो ये जो how can free website rank, how can a free website rank, यहाँ पर ही एक पॉजिटिव सेंटीमेंट हो गया, ठीक है। ऐसे होता है पॉजिटिव। और एक उन्होंने उस एसईओ प्लगइन में, मैं जो प्लगइन यूज़ करता हूँ उस प्लगइन में बताया कि यहाँ पर एक पॉजिटिव सेंटीमेंट हो गया तो मेरा एसईओ फुलफिल हो गया, मतलब कि इस टाइटल का, टाइटल का रीडेबिलिटी में पॉजिटिव सेंटीमेंट ऐड कर दिया मैंने। अब Use a number on your blog title. मैंने पहले ही बताया कि एक नंबर चाहिए होता है। मैंने पहले बताया कि अब ये टाइटल मैंने क्यों रखा है, ठीक है। तो उसके लिए मैं अब बताता हूँ कि ये जो मैंने 2021 यूज़ किया है ना, इस, इसका ही नंबर हो गया, मतलब कि संख्या, संख्या हो गया। मतलब यहाँ पर जो रिक्वायरमेंट है कि use a number on your blog title, तो उस संख्या से मेरा नंबर भी ऐड हो गया। ऑन पेज SEO में ये सब आपको करना पड़ता है, ठीक है। जब भी कोई blog लिखते हैं तो ऑन पेज SEO में ये सब करना पड़ता है। अच्छा, दूसरा आता है यूज़ ए पावर वर्ड, ठीक है, यूज़ ए पावर वर्ड। तो आपके टाइटल में एक पावर वर्ड होना चाहिए, जैसे कि रैंक, ठीक है, ये रैंक एक पावर वर्ड हो गया, ठीक है। ऐसे कुछ वर्ड है जो पावर वर्ड कहलाते हैं, जैसे यहाँ पर कैन हो गया, कैन हो गया एक पॉजिटिव सेंटीमेंट और रैंक हो गया एक पावर, ठीक है। तो ऐसे ही होता है पावर वर्ड और पॉजिटिव वर्ड, ऐसा कुछ कॉम्बिनेशन है। मैं आपको इस वीडियो में अगर सब कुछ बताऊंगा तो आपको <laughs> समझ में कुछ भी नहीं आएंगे, तो इसलिए मैं जो मेन पॉइंट है वो आपको बता रहा हूँ, ठीक है। और कंटेंट रीडेबिलिटी, अभी देखते हैं कंटेंट रीडेबिलिटी में क्या है। Use a table for break down your content. आप देखिए यहाँ पर आ, उन्होंने बताया कि उस प्लगइन ने बताया, मतलब कि SEO जैसे करते हैं ऑन पेज SEO में ये चाहिए होता है कि use a table for break down your content. तो आपको एक टेबल आप, आप मैं आपको इस वीडियो में पूरा कवर नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आपको बता रहा हूँ कि टेबल ऑफ कंटेंट कैसे यूज़ कर। टेबल ऑफ कंटेंट यूज़ करना एकदम इजी बात है। जैसे कि आप गूगल में सर्च करेंगे टेबल ऑफ कंटेंट तो आपके सामने बहुत ऐसे website आ जाएंगे, वहाँ से आप टेबल ऑफ कंटेंट को कंटेंट की प्लगइन को इंस्टॉल कर, डाउनलोड करके अपनी वर्डप्रेस साइट में इंस्टॉल कर सकते हैं। और अगर ऐसे भी ना हो सकता है तो आप अपनी डैशबोर्ड में, आपकी वर्डप्रेस website की डैशबोर्ड में जाके ऐड न्यू प्लगइन सेक्शन में जाके आप लोग सर्च बॉक्स में जब टाइप करेंगे कि टेबल ऑफ कंटेंट, तो आपके सामने बहुत प्लगइन आ जाएंगे। जो सबसे इजी लगे, सबसे अच्छा लगे वो प्लगइन आप इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर लीजिए। सेटिंग कुछ भी करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ता है, सिर्फ इंस्टॉल और एक्टिवेट करने से table of content automatic add हो जाता है। अच्छा, use next, use short paragraph. Use short paragraph का मतलब है आप जो पैराग्राफ, आप जो blog लिख रहे हो उस blog में जो पैरा, पैरा लिख रहे हो ना, वो पैरा मैक्सिमम डेढ़ सौ तक जा सकता है, डेढ़ सौ वर्ड तक जा सकता है। उससे ज़्यादा वर्ड अगर हो गया तो आप वो SEO फ्रेंडली नहीं होंगे, क्योंकि जितना छोटा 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 आप पैराग्राफ लिखेंगे ना उतना ही रीडर को पढ़ने में आसानी होंगे। तो उसके लिए आप तीन लाइन, चार लाइन, पाँच लाइन, इससे ज़्यादा अगर आप कंटेंट पैरा रखेंगे तो यूज़र को पढ़ने में, रीडर को पढ़ने में दिक्कत होंगे। तो उसके लिए पैराग्राफ को शॉर्ट करना चाहिए होता है। और नेक्स्ट आ जा आ जाता है यूज़ इमेज आफ्टर फॉर चार सौ। मैंने पहले ही बताया था कि आ, हर कंटेंट में, हर blog में 400 वर्ड के अंदर अंदर एक आ, यू इमेज को देना पड़ता है, ठीक है। और अब चलते हैं कि ऑफ पेज SEO में क्या क्या आता है। ऑफ पेज SEO में आ, क्या क्या आता है। ऑफ पेज SEO का एक आ, आ, बहुत कम समय लगेंगे, मतलब कि ऑफ पेज SEO करने में। आप जब करेंगे तो आपको जितना टाइम दे सकिए उतना दे दीजिए ऑफ पेज SEO में, ठीक है। मतलब मैं मुझे समझाने में थोड़ा कम टाइम लगेंगे, इसलिए मैं आपको इजी तरीके से बताता हूँ कि जितना भी आप बैकलिंक जनरेट कर सकते हैं उतना ही आपके साइट के लिए, मतलब कि आपकी कोई भी साइट के लिए, कोई भी blog के लिए, कोई भी free blog, free website, free कुछ भी के लिए, मतलब कि website रिलेटेड कुछ भी के लिए आपको बैकलिंक जितना जनरेट कर पाएंगे उतना ही आपके साइट के लिए अच्छा है। आप बैकलिंक कैसे कैसे जनरेट करते हैं? बैकलिंक जनरेट करने के लिए आ, एक तरीका है commenting backlink. Commenting backlink generate करने के लिए आपको यहाँ पर देखिए मैंने कुछ टाइप करके रखा है, इसको अगर आप सही से यूज़ करेंगे तो आपको कमेंटिंग बैकलिंक का पूरा फंडा समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पर your U R L, your U R L मतलब जिस blog का आप कमेंटिंग बैकलिंक जनरेट करना चाहते हो, ठीक है, उस blog का URL यहाँ पर देना और यहाँ पर आपका कीवर्ड, ठीक है, यहाँ पर आपका कीवर्ड, जैसे कि ये जो कीवर्ड मैंने सिलेक्ट किया था पहले Free Website Rank, ठीक है, इस कीवर्ड को इस यहाँ पर अगर लगाएंगे और इसका ही जो URL है इस URL को यहाँ पर लगाएंगे, मतलब कि जो पोस्ट आप लिख रहे हो उस पोस्ट का URL और उस पोस्ट का कीवर्ड यहाँ पर लगाएंगे तो आपको बैक कमेंटिंग बैकलिंक जनरेट हो जाएंगे। लेकिन कमेंटिंग बैकलिंक ऐसे नहीं होता है, कुछ कमेंट लिख के उसके बाद ये अगर पेस्ट करेंगे तो ही आपको कमेंट अप्रूव होंगे। इसके लिए भी और एक वीडियो मुझे क्रिएट मतलब कि क्रिएट करना पड़ेंगे, क्योंकि ये टॉपिक भी बहुत लंबा जाएगा, इसलिए अभी इसको छोड़ रहा हूँ, ठीक है। दूसरी बात, तीसरी बात है, दूसरी बात है कि गेस्ट पोस्ट बैकलिंक। आप कहीं पर भी आप फ्री गेस्ट पोस्ट है या पेड गेस्ट पोस्ट है, कहीं पर भी आप गेस्ट पोस्ट लिखेंगे वहाँ से आप जितना बैकलिंक जनरेट कर पाएंगे उतना आपके लिए अच्छा है, क्योंकि गेस्ट पोस्ट एक नंबर पे आता है, गेस्ट पोस्ट बैकलिंक एक नंबर पर आता है, गेस्ट को पोस्ट बैकलिंक बहुत ट्रस्टेबल होता है, तो गेस्ट पोस्ट जितना कर पाएंगे उतना ही आपके लिए अच्छा है। और authority site backlink, authority site backlink जैसे हो गया ओ आर जी साइट का कोई बैकलिंक जनरेट करना, या डॉट कॉम साइट का, या डॉट नेट, या हो गया आ, मतलब कि कोई ऑर्गेनाइजेशन, कोई फंड फंड का, या कहीं का भी, मतलब कि बहुत फेमस जो होते हैं वो एडू, ऐसे कुछ बैकलिंक जनरेट करना होता है अथॉरिटी बैकलिंक, ठीक है। ये कमेंटिंग के थ्रू कर सकते हैं या गेस्ट पोस्ट के थ्रू भी कर सकते हैं, ठीक है, और प्रोफाइल क्रिएशन के थ्रू भी कर सकते हैं। आप चलते हैं प्रोफाइल क्रिएशन बैकलिंक के बारे में। प्रोफाइल क्रिएशन बैकलिंक, अब देखिए कुछ ऐसे साइट है जहाँ पर आप प्रोफाइल क्रिएशन बैकलिंक जनरेट कर सकते हैं, जैसे कि ट्रूक्स गो डॉट इन प्रोफाइल को क्रिएशन हो गया, लिंक्डइन प्रोफाइल क्रिएशन हो गया, mix dot com profile creation हो गया कि मीडियम डॉट कॉम, ऐसे ऐसे कुछ साइट है जहाँ पर आप प्रोफाइल क्रिएशन के द्वारा बैकलिंक जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। और मैं आ, ये जो आ, आपको अथॉरिटी बैकलिंक और प्रोफाइल क्रिएशन बैकलिंक का एक आ, आ, मतलब कि blog लिखे हैं, कुछ एड्रेस भी दिए दिया हुआ हो उस blog में, तो वहाँ पर जाके भी नीचे मैं लिंक में दे दूंगा, वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ पर जाके आप प्रोफाइल क्रिएशन या अथॉरिटी साइट बैकलिंक जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, आप चलते हैं free classified ads. Free classified ads generate करने के लिए, मतलब कि फ्री क्लासिफाइड एड को आप रन करने के लिए आपको कुछ साइट्स ढूंढना पड़ेंगे। जैसे कि अगर आप गूगल में सर्च करेंगे कि फ्री क्लासिफाइड एड्स, तो ये लिखकर अगर सर्च करेंगे, यहाँ यहाँ तक लिखकर अगर सर्च करेंगे तो आपके सामने हज़ारों ऐसे साइट आ जाएंगे। वहाँ पर आप फ्री आपका कोई भी blog का, आपका कोई भी यूआरएल का, कोई भी पोस्ट का, चाहे ब्लॉगर पे हो या चाहे वर्डप्रेस पे हो, कहीं पर भी हो, वो आप क्लासीफाइड एड्स के द्वारा आप प्रमोशन कर सकते हैं, ठीक है। फ्री, वो भी फ्री होते हैं। अच्छा, पेड एड आप तो जानते होंगे, Facebook, Twitter, you are LinkedIn या गूगल एड्स, या जहाँ पर भी आप चाहे वहाँ पर से आप पेड एड को क्रिएट करना आ, पाएंगे, कर पाएंगे, क्रिएट कर पाएंगे। क्योंकि पेड एड हर जगह आ, मतलब कि पेड एड अवेलेबल है मार्केट में, जितना पेड कर पाएंगे उतना ही आपका अच्छा है। तो पेड एड के बारे में मैं आपको रिक्वायरमेंट नहीं करता हूँ, क्योंकि आपका मर्जी है, आप अगर करेंगे तो अच्छा है, ना करेंगे तो वो भी अच्छा है, ठीक है। और on page off page SEO के बारे में मेरा जो नॉलेज था मैं आपको बताया। आप अगर इससे भी आगे जानते हैं तो आप बेशक कीजिए, कोई दिक्कत नहीं। और आप चलते हैं जो free on page SEO plugin के बारे में मैंने बताया, ठीक है। Free on page SEO plugin पहले बताया था कि मैं आपको एक प्लगइन के बारे में बताऊंगा। उस प्लगइन का नाम है, मैं आपको वो नाम लिख के देता हूँ, rank math, R A N K M A T H, rank math. ये अगर आप इस प्लगइन अगर आप अपनी डैशबोर्ड में जाके ऐड न्यू प्लगइन सेक्शन में ढूंढेंगे तो रैंक मैथ प्लगइन सबसे आगे आएंगे, क्योंकि ये प्लगइन बहुत फेमस है और इस प्लगइन में जितना आसान तरीके से आप कर पाएंगे उतना आसान तरीके से कोई भी प्लगइन में आप कर नहीं पाएंगे। तो इसके लिए रैंक मैथ प्लगइन बहुत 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 ही अच्छा है मेरे हिसाब से।
फ्रेंड, आई होप कि ये वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल हुआ है। अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल हुआ है तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को एक लाइक करके मुझे थोड़ा मोटिवेट कीजिए और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।